Hello friend, welcome to exam made easy. Friend, ये चैनल हमेशा की तरह आपके एग्ज़ाम को आसान बनाता है और इसी के संदर्भ में हम लोगों ने जो deputy director in E S I C का जो सिलेबस है, जिसमें पार्ट बी, जिसका जो Principles of Human Resources Management, right, तो आज हम लोगों ने इस टॉपिक को जो एग्ज़ाम में जो सिलेबस में दिया हुआ है उसको डिकोड करने का कोशिश किया है फ्रेंड, और जितने भी उसके अलग-अलग पहलू हो सकते हैं उसको हम लोगों ने डिटेल से रिसर्च के साथ लाया है फ्रेंड। तो हम लोगों ने पाया है जो there are 11 topics, सब टॉपिक्स जो कि इस जो Principles of HRM है, human resources management, उसमें टोटल 11 टॉपिक्स आ रहा है जो सिलेबस में पूछा जा सकता है। तो हम लोगों ने अब उस 11 में क्या अलग-अलग टॉपिक हो सकते हैं उसको लेकर के आज हम लोग उपस्थित हुए हैं। हाँ, ये कुछ लंबा वीडियो हो जाएगा तो आपको धीरज बनाए रखना है। दूसरी बात, जो दो पार्ट में आएगा, जिसमें आज मैं 6 टॉपिक्स को अभी डिस्कस करूंगा और जो पार्ट 2 में आएगा वो 5, अ, अलग टॉपिक पे हम लोग डिस्कस करेंगे। तो let's start. Again I request कि यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो आप ज़रूर उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लिए, आप लोगों के लिए हमेशा ये जो अलग-अलग वैल्यूएबल वीडियो है हम लोग लाते रहेंगे। Let's start. पहला जो टॉपिक इसका हो सकता है जो introduction to human resource management. Friend, आपको ये समझना है पहले जो ये human resource management होता क्या है, राइट, HRM, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में HRM कह सकते हैं, राइट। तो सबसे पहले जो इसका जो पहला टॉपिक यही है जो इसका इंट्रोडक्शन है, introduction to human resource management. तो ये एक मैनेजमेंट का फंक्शन है जो हेल्प करता है किस चीज में, plan, recruit, select, train, develop, remunerate and maintain members for an organization. कोई भी संस्था में, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में जो human resource management है वो एक ऐसा मैनेजमेंट है जिसका फंक्शन है कि कोई चीज़ प्लानिंग करे या रिक्रूटमेंट हो, सिलेक्शन हो, वो अपने एम्प्लॉय को ट्रेन करे, उस, उसका डेवलपमेंट हो, उसको पेमेंट दिया जाए और मेंबर्स को कैसे मेंटेन रखा जाए, कैसे रखा जाए। तो ये अलग-अलग you know, अ, इसका जो HRM का ये डेफिनेशन हो सकता है, जिसमें अब हम उसमें क्या-क्या अलग-अलग पूछा जा सकता है। पहला तो है जो, अ, पहला उसमें सब टॉपिक हो जाएगा नेचर ऑफ HRM, इसका नेचर क्या है, राइट। इसके बाद स्कोप, स्कोप ऑफ HRM क्या हो सकता है, फिर objectives of HRM, functions of HRM and role of HRM in any organisation. तो आप लोग फ्रेंड, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप नोट बुक और एक पेन लेकर के जरूर बैठे, आप टॉपिक को नोट करते जाइए। यदि आप कहीं से भी स्टडी मटेरियल मंगाते हैं या कोई भी कोचिंग क्लासेस लेते हैं, यदि आपका ये अलग-अलग टॉपिक कवर नहीं हो रहा है तो इसका मतलब ये हुआ जो आपकी तैयारी पूरी नहीं हो रही है। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो आप जरूर उसको नोट डाउन करते जाइए या फिर स्क्रीनशॉट ले लें, राइट। तो ये पहला टॉपिक हुआ। दूसरा है ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग। फ्रेंड, यदि हम उसको आ, सही से देखें, ये ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग ये दूसरा टॉपिक है। अब ये ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग क्या हो है, ये एक प्रोसेस है क्या of determining of human resources required by the organization to achieve its goal. अब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का भाई उसका गोल होता है, राइट, उसका एक लक्ष्य होता है। जब आप कोई भी suppose you are the owner of any organisation, तो आप कोई लक्ष्य लेके उस ऑर्गेनाइजेशन को एस्टेब्लिश किए हैं। अब उसको पूरा करने में जो ह्यूमन रिसोर्स, राइट, जो रिक्वायर्ड है उसी को हम ह्यूमन रिसोर्सेज प्लानिंग कहते हैं। अब इसके अंदर क्या हो सकता है, जो नेचर या ऑब्जेक्टिव इंपॉर्टेंस क्या है एचआर जो ह्यूमन रिसोर्सेज प्लानिंग है उसका, अब क्या-क्या फैक्टर्स है जो ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग को अफेक्ट करता है, या फिर क्या प्रोसेस हो सकता है जो कि रिक्वायरमेंट है सक्सेसफुल ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग के लिए, और कुछ बैरियर्स भी है जो आपको ये अलग-अलग टॉपिक है उसको आपको पढ़ना है। आज का जो तीसरा और इम्पोर्टेंट जो टॉपिक है फ्रेंड, ये है कि जो job analysis and job design, ये जो human principle of human resource management का ये तीसरा टॉपिक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं जो ये जॉब एनालिसिस होता क्या और जॉब डिजाइन क्या हो सकता है फ्रेंड। तो जॉब एनालिसिस क्या है, ये एक you know तरीका है, प्रोसीड्यूर है जिसमें हम पाते हैं कि ये job entails and what kind of people should be hired for the job. अब ये कोई जॉब है उसका क्या रिक्वायरमेंट है या फिर क्या जॉब इंटेल्स है, राइट, और उस जॉब को किस के द्वारा या कह रहा है जो what kind of people should be hired, किस प्रकार के व्यक्ति को उस जॉब को कंप्लीट करने के लिए हायर किया जाए, उसको जॉब एनालिसिस करते कहते हैं। और जो जॉब डिजाइन है, राइट, अब जो, जो जॉब डिजाइन है, this is an attempt to create a match between job requirement and job attribute. Attribute means क्या होता है फ्रेंड, की कैरेक्टरिस्टिक, कोई भी जॉब का नेचर क्या है और उस जॉब का जो रिक्वायरमेंट है, इन दोनों के बीच जो है you know ये मैच कर रहा है, जिसको हम जॉब डिजाइन कहते हैं। तो इस दोनों टॉपिक के अंदर जो सब टॉपिक्स है, ये हो सकता है जो यूजेज ऑफ जॉब एनालिसिस क्या हो सकता है, अब स्टेप्स इन जॉब एनालिसिस क्या है, फिर method for collecting job analysis data, आप जॉब एनालिसिस डेटा को जो कलेक्ट करते हैं उसका क्या तरीका हो सकता है, या फिर नेक्स्ट टॉपिक है जो जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है, writing job description, job specification, job design और मेथड ऑफ जॉब डिजाइन्स, ये अलग-अलग you know topic हो सकते हैं फ्रेंड, तो इसको उसमें आपको पढ़ना है। नेक्स्ट जो आज का जो आपका जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये रिक्रूटमेंट है friend. Again in between I request you कि यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, एक बार आप चैनल को टूर कीजिए, राइट। वहाँ आपको जो Deputy Director से रिलेटेड अलग-अलग वीडियो मिल जाएंगे, आप उसको ज़रूर देखिएगा। सिलेबस एनालिसिस है, फिर मैंने एक वीडियो बनाया था जो कि बहुत ही लोग पसंद कर रहे हैं, बहुत लोग देख रहे हैं, ये कि tricks for you know self study, जिसमें मैंने इंग्लिश, हिस्ट्री और करंट अफेयर्स की बात की थी, राइट। तो इसको आप ज़रूर देखिए और यदि आप नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, आप लाइक कमेंट ज़रूर करते रहिएगा फ्रेंड, क्योंकि आपके प्रोत्साहन से ही मैं और प्रोत्साहित होकर के और अलग-अलग नए-नए जो आपके एग्जाम को मैं इजी बनाऊंगा फ्रेंड, राइट। ऐसे चीज़ मैं लाता रहूँगा। अब जो रिक्रूटमेंट है फ्रेंड, राइट, तो आज का जो नेक्स्ट टॉपिक है ये रिक्रूटमेंट है। अब रिक्रूटमेंट का मीनिंग, अर्थ और परिभाषा क्या हो सकता है, राइट। अब आप रिक्रूटमेंट का प्रोसीजर, प्रोसेस क्या हो सकता है, आप रिक्रूट का पॉलिसी होता है, फिर क्या-क्या फैक्टर्स है जो आपके रिक्रूटमेंट को प्रभावित कर रहा है, या फिर आपका सोर्स क्या है रिक्रूटमेंट का, आप कैसे रिक्रूट करते हैं, राइट। मेथड ऑफ रिक्रूटमेंट, आपका रिक्रूटमेंट का तरीका क्या हो सकता है, आप ऐड देते हैं या you know, या फिर आप कॉम्पिटि जो आप और टेस्ट ऑर्गेनाइज करवाते हैं, there are many kinds of. और फिर है जो फिलोसफीज ऑफ रिक्रूटमेंट। तो ये अलग-अलग सब टॉपिक्स है किसके अंदर, ये रिक्रूटमेंट के अंदर। और आज का जो इस HRM का जो नेक्स्ट है ये सिलेक्शन है। यदि मान लिया जाए टेस्ट कोई दे रहा है या आप रिक्रूट कर रहे हैं, रिक्रूट करने का अलग-अलग तरीका हो सकता है। इसके बाद जो आपका सिलेक्शन होगा तो उस सिलेक्शन के तहत जो टॉपिक है उसको हम देखते हैं। सबसे पहले सिलेक्शन का हम डेफिनेशन देख लेते हैं। जो सिलेक्शन क्या है, एक प्रोसेस है फ्रेंड, क्योंकि आप इंडिविजुअल को पिक करते हैं। बहुत सारे लोग जॉब एप्लीकेंट होते हैं, मतलब बहुत सारे लोग एप्लीकेशन लगाते हैं, उसमें से आप कुछ इंडिविजुअल्स को पिक करते हैं विद रिक्विजिट क्वालिफिकेशन, जो बिल्कुल नेसेसरी क्वालिफिकेशन है, इसके बिना आप ले ही नहीं सकते। जैसे कि आपने Deputy Director का फॉर्म भरा है, राइट, तो उसमें ये रिक्वायरमेंट है, मैंडेटरी है कि थ्री इयर्स आपका आ, क्या होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये रिक्विजिट क्वालिफिकेशन है, ज़रूरी है, उसके बाद ही आप उसमें बैठ सकते हैं। और दूसरा है जो competence to the fill to fill job in organisation. तो इस तरह से ये इसका डेफिनेशन हो सकता है। अब इसके अंदर में क्या-क्या जो पूछा जा सकता है, पहला तो सिलेक्शन जो डेफिनेशन है क्या हो सकता है, फिर सिलेक्शन का प्रोसीड्योर क्या है, कैसे आप सेलेक्ट करते हैं जॉब एप्लीकेंट को, फिर ये कह रहा है जो सिलेक्शन डिसीजन आउटकम्स क्या उसका रिजल्ट हो सकता है, फिर प्लेसमेंट, ओरिएंटेशन एंड सोशलाइजेशन, ये सब जो अलग-अलग टॉपिक है फ्रेंड, आपको सिलेक्शन के अंदर में आपको ये पढ़ना पड़ेगा।
नेक्स्ट है एम्प्लॉय ट्रेनिंग। अब फ्रेंड कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में आप जब किसी को सेलेक्ट करते हैं तो आप उसको ट्रेनिंग देते हैं, राइट। अब ट्रेनिंग देते हैं तो इसके अंदर जो टॉपिक हो सकता है, सबसे पहले तो ज़रूरत क्यों क्यों पड़ती है एम्प्लॉय को ट्रेनिंग देने का। अब ऐसे सोचिए जो आप कोई छोटी कंपनी आप खोल रहे हैं, राइट, और आप नए लोगों को रिक्रूट कर रहे हैं जिसे ही ही हैज कैपेसिटी लेकिन ही डजेंट नो, ये काम नहीं जानता है, तो जाहिर सी बात है आप उसको ट्रेनिंग देंगे। जैसे कि आप लोग Deputy Director जब आप पास करते हैं तो कई सारे आप में से कई लोगों को या ऑलमोस्ट सभी को इस जॉब के बारे में कुछ पता नहीं होगा। तो बिफोर आप जो ओरिजिनल पोस्टिंग हो उससे पहले आपकी ट्रेनिंग होगी। तो ये कह रहा है जो ज़रूरत क्यों होती है एम्प्लॉय को ट्रेनिंग करने का, इसका महत्व क्या है, फिर किस तरह का जो एम्प्लॉय ट्रेनिंग हो सकता है फ्रेंड, और उसके ऑब्जेक्टिव्स और प्रोसेस ऑफ जो एम्प्लॉय ट्रेनिंग क्या है, और फिर क्या लाभ है, जो ट्रेनिंग मेथड का क्या लाभ हो सकता है फ्रेंड। तो ये आज आप आपका जो सिक्स टॉपिक्स को मैंने डिस्कस किया है। नेक्स्ट जो फाइव टॉपिक्स जो आपके सिलेबस में है, जो मैंने डिकोड किया है HRM को, principle of HRM, principle of human resource management, इसमें इलेवन टॉपिक है जिसमें मैंने सिक्स आपको बता दिया है। आप नोट डाउन कीजिए कहीं और एक एक सब टॉपिक को देखते रहिए जो कंप्लीट हो रहा है कि नहीं। आपके नॉलेज से कुछ भी you know नहीं बाहर जाना चाहिए, एक बार आप जरूर देखिएगा सबको, तब जाके, क्योंकि this is very important job, बहुत बढ़िया जॉब है। तो मैं आपको ऑल द बेस्ट कहता हूँ, आप तैयारी करते रहिए। जो नेक्स्ट जो वीडियो आएगा आप उसको जरूर देखिएगा, तब जाकर के आप सिलेबस को समझ पाएंगे। क्योंकि कोई भी एग्जाम में सक्सेस होने के लिए आपको पता ये होना चाहिए जो आप सब चीज़ से रूबरू हैं या नहीं, जितने भी टॉपिक्स हैं, जितने भी सिलेबस हैं, आप उसको जानते हैं कि नहीं और आप उसको तैयार किए हुए हैं कि नहीं। तो तैयार करने के लिए पहले जानना जरूरी है, जो कि ये वीडियो, दो वीडियो आपको पूरे सिलेबस को जो है आपको डेफिनेशन मतलब डिफाइन कर रहा है। तो आप जरूर नेक्स्ट वीडियो को देखिए, इसको भी देखिए। अगेन आई रिक्वेस्ट कि if you are new to this channel please subscribe it, like, share और कमेंट कीजिए जो आपको कैसा लगा। यदि आप कुछ और इम्प्रूव, कुछ और चाहते हैं, right, something more you want, जरूर आप लिखिएगा। जितना हो सके मैं कोशिश करूंगा, हमारी टीम कोशिश करेगी और आपको दिया जाएगा। Thank you, thank you very much. See you in next video. तब तक के लिए आप अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। Thank you.